Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज आपके साथ बहुत ही यूजफुल वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए, जैसे हम सर्दियों में बर्तन करते हैं तो किसी किसी के हाथों में एलर्जी होती है जिससे वो बर्तन साफ़ नहीं कर सकते। आज मैं आपके साथ बहुत ही यूजफुल वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद है पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना। तो ये देखिए देखिए बर्तन करते हैं तो सर्दियों में हाथ भी हमारे अजीब से हो जाते हैं। तो ये मैंने एक प्लास्टिक बोतल ली है और इसे हम ऊपर से कट कर लेंगे। इस तरह से कट करना है हमें नाइफ़ की मदद से ऊपर से हम कट कर लेंगे। और इसके दोनों पार्ट का हम इस तरह से इस्तेमाल करेंगे, आप भी चकित रह जाओगे। तो देखिए ऊपर का जो पार्ट है ये हमने अलग कर लिया है, तो इसका हम बनाएँगे टूल। तो ये देखिए इस तरह से नाइफ़ को जब गर्म करते हैं बहुत ही आसानी से ये कट जाता है। और ये जो नीचे का हिस्सा है इसे हम नाइफ़ की मदद से अच्छी तरह से बिल्कुल एक सार कर लेंगे। फिर इसमें आप पेन पेंसिल या आप अपनी स्पून भी रख सकते हो, नाइफ़ भी रख सकते हो, इसमें आप जो रखना चाहते हो वो रख सकते हो। तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हो, कलर करके बहुत सुंदर लगता है। तो अभी तो मैंने इसे इस तरह से ही सिंपल सा ही आपको दिखाया है। और ये हम टूल बनाने जा रहे हैं, तो टूल बनाना बहुत ही आसान होता है। देखिए मैंने ये चारों कोने एक से कर लिए हैं और नाइफ़ की मदद से बहुत आसानी से हो जाते हैं। आप प्लास्टिक की कैसे भी बोतल ले लीजिए, उससे ये बहुत आसानी से बन जाता है। और ये देखिए टूल बनाना भी ना बहुत आसान होता है। आपके घर में जो स्क्रब आप इस्तेमाल करते हो आप वो स्क्रब ले लेना और उससे आप ये टूल बना सकते हो। जैसे हम चाय वाय के बर्तन करते हैं तो उसके लिए स्टील वाला स्क्रब इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, और वैसा सॉफ्ट वाला स्क्रब भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं इसमें स्टील वाला स्क्रब इस्तेमाल करके दिखाऊँगी, क्योंकि थोड़े जैसे हार्ड बर्तन हम साफ़ करते हैं ना तो उन्हें करना बहुत ही आसान हो जाता है। और जो सिंपल से बर्तन गंदे होते हैं वो तो ऐसे ही साफ़ हो जाते हैं। देखिए तो उसके लिए मैंने एक कील ली है, कील से मैंने इस ढक्कन का छेद कर लिया है और इस तरह से छेद करना है, थोड़ा हमें इसका मोटा छेद करना है। उसके लिए मैंने फिर नाइफ़ की मदद से भी इसका छेद को चौड़ा किया था, क्योंकि हम इसमें जो डोरी डालेंगे ना उसके लिए हमें मोटा छेद की ज़रूरत रहेगी। तो ये देखिए ये वाली डोरी मैंने कट कर ली है। तो जो हमारे राइस बैग आते हैं ना उनके साथ ये डोरी आती है, उसमें बहुत अच्छी ये डोरी लगती है। तो जब भी राइस बैग आते हैं मैं इन डोरियों को निकाल लेती हूँ और इनका प्रयोग मैं इस तरह से ही करती हूँ, कभी किसी चीज़ में लगा लेती हूँ। बहुत सुंदर डोरी मुझे ये लगती है। तो इस तरह से हमें ढक्कन में ये डोरी को डालना है। देखिए हर स्टेप को आप ध्यान से देखना।
तो पेचकस या नाइफ़ की मदद से हम इस छेद में इसे डाल लेंगे। देखिए इस तरह से छेद को पहले बड़ा कर लीजिए इसके साइज़ का, क्योंकि हमारी डोरी थोड़ी मोटी है और डोरी मोटी मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि जो हम टूल बनाएँगे वो डोरी के लिए मज़बूत डोरी ही होनी चाहिए। तो ये डोरी काफ़ी मज़बूत थी, इससे आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये सड़ासी से भी मैं छेद कर रही हूँ, इससे थोड़ा चौड़ा सा छेद हो गया है और इस तरह से हमें ये डोरी को डालना है। देखिए इस तरह से डोरी डालने के बाद में और फिर हम इसे स्क्रब को लगाएँगे, फिर नेक्स्ट द्वारा वहीं से हमें इसे मोड़ कर अंदर को करना है। तो ये देखिए इस तरह से मोड़ना है, दोनों साइड से हम जब मोड़ के अंदर को डाल देंगे फिर इसके अंदर हम स्क्रब फंसा देंगे। देखिए इस तरह से बिल्कुल हमें ये फंसाना है। तो आप इसके साइज़ का ही बनाइए। देखिए मैंने तो बिल्कुल इसके साइज़ का परफेक्ट बनाया था, बहुत सुंदर बना था और इससे हमारे बहुत सारे बर्तन बहुत आसानी से साफ़ हो रहे थे। ये देखिए मैंने इसमें डोरी फंसा दी है और ऊपर से डोरी में गांठ लगाकर मैंने गैस से इसे सेट कर दिया है, जिससे कि ये खुलेगी नहीं, तो बहुत आसानी से भी हो जाता है ये। अब इसमें हम अपनी स्पून को रख सकते हैं। देखिए बहुत सुंदर लग रहा है और काफ़ी मज़बूत है, स्पून भी इसमें अच्छी तरह से रखी रहेंगी। और देखिए इससे मैं आपको बर्तन साफ़ करके दिखाऊँगी। तो मैंने इससे बर्तन साफ़ किए थे। जिनके हाथों में एलर्जी होती है वो इससे बहुत आसानी से बर्तन साफ़ कर सकते हैं। अगर आपने कहीं देखा हो मार्केट में तो ये टूल बहुत ही महँगा मिलता है और आप इसे अपने घर पर बहुत ही आसानी से प्लास्टिक की बोतल से बना सकते हो। और इसमें ना स्क्रब आप अपनी चॉइस का लगा सकते हो, तो कोई सा भी स्क्रब लगा के आप बर्तन साफ़ कर सकते हो। तो बहुत ही आसान होते हैं सर्दियों में। इस तरह से आप बर्तन साफ़ कीजिए, ढेरों बर्तन बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाते हैं। और ये देखिए मैं आपको चाय का जो भगोना होता है वो बहुत मुश्किल से साफ़ होता है, मैंने वो भी साफ़ करके दिखाया है। इस तरह से आप ये जो हम स्टील के स्क्रब से बर्तन साफ़ करते हैं बहुत ही आसानी से इससे बर्तन साफ़ हो जाते हैं और आप ढेरों बर्तन इससे साफ़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से साफ़ करते जाइए और फिर इन्हें धोकर रख दीजिए, तो सर्दी में बहुत आसानी से ये बर्तन साफ़ हो जाते हैं और आपके हाथों में जो एलर्जी होती है वो भी नहीं होगी, क्योंकि साबुन से बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है। वो बर्तन में साबुन जब लगाते हैं तो उनके हाथ ख़राब हो जाते हैं। इस तरह से आपको जो साबुन है वो छूना भी नहीं पड़ेगा। इस स्क्रब से बर्तन साफ़ करने के बाद आप इसे कहीं हैंग भी कर सकती हैं। तो बहुत ही अच्छा मेरा ये टूल बना था। और जब हम मार्केट से इस प्रकार के टूल लाते हैं, काफ़ी महँगे आते हैं और फिर ना वो जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो इसकी जो प्लास्टिक है बहुत ही अच्छी है, इतनी जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो एक बार आप इसे बनाकर देखना, बहुत आसानी से बन भी जाता है और इससे हम ढेरों बर्तन बहुत ही आसानी से साफ़ कर सकते हैं। बर्तन साफ़ करने के बाद हम अपनी सिंक को भी साफ़ कर सकते हैं, हाथ का इस्तेमाल हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इस तरह से हम अपनी सिंक को साफ़ कर देंगे। देखिए इस तरह से हमें करनी है।
तो ये टूल बहुत ही अच्छा बना था, सिंक भी मेरी एकदम क्लीन हो गई थी और ज़्यादा भी हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है बर्तन साफ़ करने में। सर्दियों में इस तरह से हम बर्तन करते हैं तो हमारे हाथ भी सुरक्षित रहते हैं। बर्तन साफ़ करने के बाद हम इस टूल को कहीं भी रख सकते हैं। तो इसकी जो डोरी है उस पर मैंने जॉइंट जो लगाया था जला कर लगा दिया है। इससे क्या है, इसका जॉइंट बहुत मजबूत हो गया है और इसे आप कहीं भी टांग सकते हो। देखिए इस तरह से आप टांग सकते हो। I think आज की जो टिप्स है आपको बेहद पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक एंड शेयर कर देना। Thank you.